दोस्तों स्वागत है आप सभी का Public Speaker आपके इस यूट्यूब चैनल पर। बहुत से लोगों को M H T C E T law three year का जो फॉर्म है वो भरने में डिफ़िकल्टीज आ रही थी, उसी के रिगार्डिंग ये फुल वीडियो मैंने बनाया है। आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आपको लॉ का फॉर्म किस तरीके से आपको फिल करना है उसकी पूरी जानकारी मिलेगी। दोस्तों ये वीडियो लंबा होने वाला है, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा और इस तरीके का वीडियो आपको यूट्यूब पर कहीं पे भी नहीं मिलेगा। तो सबसे पहले आपको M H T C E T की जो ऑफिशियल वेबसाइट है W W W dot M A H A C E T dot O R G पे जाना है। उस वेबसाइट पे आपको जाने के बाद आप कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने होगा। आपको स्क्रॉल डाउन करना है और स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको L L B three year ये ऑप्शन वहाँ पे नज़र आएगा। आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आएगा। यहाँ पे सबसे पहले आपको नीचे स्क्रॉल कर कर नया एक कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन, मतलब आपको न्यू प्रोफाइल तैयार करनी है, तो आपको कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं L L B three year, L L B five year, agriculture, ये तीन ऑप्शंस आपके सामने आए हैं। तो दोस्तों इसके बाद की जो प्रोसेस होने वाली है ये process L L B three year, L L B five year और एग्रीकल्चर के जो स्टूडेंट्स हैं उन सब के लिए सेम होने वाली है। लेकिन हम जो है L L B three year का फॉर्म इस वक्त फिल करेंगे। तो आपको L L B three year पे क्लिक करना है और आप सबसे पहले नीचे देख सकते हैं first name of the candidate. तो यहाँ पे आपको आपका जो फर्स्ट नेम है वो एंटर करना है। उसके बाद candidate father name slash husband name, आपको यहाँ पे आपका फादर का या फिर हस्बैंड का नेम यहाँ पे एंटर करना है और नीचे लास्ट नेम आपको आपका एंटर करना है। उसके नीचे आपको ईमेल आईडी आपका एंटर करना पड़ेगा। उसके बाद आपको ये ईमेल आईडी जो है वो वेरीफाई कराना है। ईमेल आईडी आप एंटर करने के बाद get O T P for email verification पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको एक ओ टी पी आएगा, उस ओ टी पी को आपको यहाँ पे वेरीफाई करना है। सेम आपको मोबाइल नंबर भी एंटर करना है। Get O T P for mobile number verification पे आपको क्लिक करना है। आपको मोबाइल पे भी एक ओ टी पी आएगा, उस ओ टी पी को ओ टी पी को भी आपको वेरीफाई करना है। वेरीफाई करने के बाद नीचे आपको जेंडर दिख रहा है, यहाँ पे आप मेल फीमेल जो भी हो सिलेक्ट कर सकते हैं। और नेक्स्ट जो है वो है state to which candidate belongs, आप किस किस स्टेट से बिलोंग करते हैं आपको यहाँ पे एंटर करना है। आपका डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे एंटर करना है, तालुका एंटर करना है। नीचे जैसे ही आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको ये यूज़र नेम पूछेगा। यूज़र नेम यूनिक होना चाहिए, मिनिमम जो है वो फोर कैरेक्टर्स होने चाहिए और मैक्सिमम फिफ्टीन कैरेक्टर्स आपका यूज़र नेम जो है वो होना चाहिए। उसके बाद आपको एक पासवर्ड यहाँ पे एंटर करना है, उसी पासवर्ड को आपको कंफर्म करना है और नीचे आपको कैप्चा कोड मिलेगा। इस कैप्चा कोड को एंटर कर कर आपको सबमिट बटन पे क्लिक करना है। सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आएगा। यहाँ पे आपको जो आपने यूज़र नेम डाला है वो ये एंटर करना है और साथ ही आपका जो पासवर्ड आपने डाला था वो भी यहाँ पे आपको एंटर करना है। उसके बाद कैप्चा कोड एंटर कर कर लॉगिन इस बटन पर क्लिक कर देना है। लॉगिन बटन पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आएगा। सबसे पहले आप राइट कॉर्नर में देख सकते हैं इंग्लिश ऑप्शन दिया हुआ है, आपको इंग्लिश ऑप्शन पे सिलेक्ट करना है। इंग्लिश ऑप्शन पे सिलेक्ट करने के बाद आप लेफ़्ट हैंड साइड पे एक बार देख सकते हैं, उस बार पे आपको क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का आपके सामने इंटरफेस आएगा। आपको नीचे दिखाई दे रहा है प्रोफाइल, इस प्रोफाइल पे आपको क्लिक करना है। प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद आपके सामने बहुत से ऑप्शन आ गए हैं, तो ये सारा फॉर्म आपको जो है फिल करना है। सबसे पहले आपको create L L B three profile पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का आपके सामने इंटरफेस आएगा। आप देख सकते हैं एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। इसमें आपको आपका सी ई टी का जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो एंटर करना है, आपका रोल नंबर एंटर करना है और फॉर्म भरते हुए फॉर्म भरते समय आपने जो मोबाइल नंबर दिया था वो भी आपको यहाँ पे देना है। वो देने के बाद आपको लोड स्कोर कार्ड पे क्लिक करना है। लोड स्कोर कार्ड पे क्लिक करने के बाद आपका जो स्कोर कार्ड है वो आपको दिख जाएगा और उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ पर्सनल डिटेल यहाँ पे फिल करनी है। तो सबसे पहले आपको आपका नाम जो है वो ऑटोमेटिकली वहाँ पे आ जाएगा, आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा। आपको सिर्फ एक अल्टरनेट मोबाइल नंबर वहाँ पे प्रोवाइड करना पड़ेगा। इसके बाद आपको पूछ रहा है is there any change in full name of the candidate mention in the C E T application form and CAP application form. तो अगर आपका नाम अगर गलत हो गया होगा तो आपको यहाँ पर यस करके आपका नाम करेक्ट करना है। अगर आपका नाम सही होगा तो आपको नो करके नेक्स्ट करना है। तो आप नीचे देख सकते हैं आपका ईमेल आईडी जो बाय बाय डिफ़ॉल्ट आ जाएगा। आपकी डेट ऑफ बर्थ आपको एंटर करनी है। उसके बाद मेल फीमेल जेंडर है जो है वो आपको एंटर करना है। उसके बाद कैंडिडेट मैरिड है अनमैरिड है वो आपको सिलेक्ट करना है। नीचे आपको फादर्स नेम पूछ रहा है तो आपको father's name mother's name enter करना है। आपका जो एड्रेस है वो भी आपको केयरफुली एंटर करना है। उसके बाद जो आपका परमानेंट एड्रेस है, करस्पॉन्डेंस एड्रेस अगर सेम है तो आप टिक करके नेक्स्ट कर सकते हैं, नहीं तो आपको आपका जो एड्रेस है वो आप फिल कर सकते हैं। सबसे नीचे आप ऑप्शन देख सकते हैं डिसेबिलिटी टाइप। अगर आप स्पेशली एबल्ड पर्सन हैं तो आप यहाँ पे यस करके आपका जो ऑप्शन है वो भर सकते हैं। अगर आप नहीं हैं तो नो करके आपको सेवन नेक्स्ट पे क्लिक करना है। सेवन नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद अदर इंफॉर्मेशन आपके सामने आ जाएगी। तो यहाँ पे कैंडिडेट सिटीजनशिप इंडियन बाय डिफ़ॉल्ट आ गया है। उसके नीचे आपको पूछा have you completed your graduation degree examination from the state of Maharashtra, क्या आपने महाराष्ट्र से डिग्री ली है, तो आपका येस होगा तो आपको येस करना है, नो होगा तो नो करना है। Have you completed your post graduation degree examination from the state of Maharashtra, आपने जो पीजी आपका डिग्री अगर आपने की है तो महाराष्ट्र से की है, नहीं की है, आपको येस नो पे क्लिक करना है। Have you completed post graduation degree examination from the university which is outside of Maharashtra state, अगर महाराष्ट्र स्टेट के बाहर से आपने पीजी आपका कंप्लीट किया तो आपको यस या नो पे आपको अकॉर्डिंगली सिलेक्ट करना है। उसके बाद नेक्स्ट आपको पूछ रहा है कि are you a domicile of Maharashtra, candidate must have a domicile certificate issued by Maharashtra state. Means आप महाराष्ट्र के रेसिडेंस रेसिडेंस है या नहीं आपको यहाँ पे एंटर करना है। यहाँ पे यस हो तो यस, नो हो तो नो आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद नेक्स्ट इन्होंने पूछा है कि are you born in Maharashtra, must have birth certificate indicating place of birth in Maharashtra state. Yes no जो कुछ आपका होगा आपको सिलेक्ट करके आगे बढ़ना है। तो आप जैसे स्क्रॉल डाउन करेंगे आपको ऑप्शन दिखाई देगा is your father or mother is a domicile in the state of Maharashtra having domicile certificate from the state of Maharashtra. Means आपके फादर और मदर महाराष्ट्र की जो रेसिडेंस है या नहीं, आपको यस नो पे क्लिक करना है। उसके बाद ये कुछ चीज़ें आप समझ जाएंगे उसको पढ़ के, तो मैं इसको थोड़ा स्किप करता हूँ। नेक्स्ट आप देख सकते हैं कि do you avail age nationality and domicile certificate from आपले सरकार सेवा पोर्टल, तो आपके पास हो तो आपको येस नो पे सिलेक्ट करना है। Are you an orphan, yes no जो कुछ होगा आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद social category of the candidate दिया है, इसमें आपकी जो कैटेगरी है, अब S T S C O B C general category के जो भी आप स्टूडेंट हो गए आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद कास्ट which you belong, आपकी जो कास्ट है वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करनी है। उसके बाद आपको जो आपका कास्ट सर्टिफिकेट है उसको यहाँ पे आपको अपलोड करना है। उसके बाद की कुछ डिटेल है जो है वो आप पढ़ के भी इसको समझ सकते हैं और सारे डॉक्यूमेंट आपको साइड बाय साइड सिलेक्ट करके अपलोड कर देने हैं। उसके बाद आपको नेक्स्ट जो है आपका जो डॉक्यूमेंट है वो कौन से डॉक्यूमेंट है वो आपको पूछेगा, वो आपको डॉक्यूमेंट का सिलेक्ट करके आपको अपलोड कर देने हैं। उसके बाद religion to which you belongs, आप आपका जो रिलीजन है आपको सिलेक्ट करना है। आप जैसे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको ये पूछ रहा है do you belongs to minority, ये सारी चीज़ें जो आपको बेसिक चीज़ें आप समझ जाएंगे। आपको ये सारी चीज़ें फिल करने के बाद सेवन नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। सेवन नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको ये पूछ रहा है कि have you passed your S S C H S C pre university examination before the year of nineteen seventy five, मतलब आप नाइनटीन सेवेंटी फाइव के पहले पास आउट है या बाद में है, तो आप अगर नहीं है तो आपको नो करना है। उसके बाद नेक्स्ट इन्होंने पूछा are you filling L L B three year cap from cap form on the basis basis of post graduation degree, अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन के ऊपर आप अगर ये फॉर्म फिल कर रहे हैं तो आपको यस या फिर आपके हिसाब से जो कुछ है नो सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको टेंथ की आपकी डिटेल, ट्वेल्थ की डिटेल, ग्रेजुएशन डिटेल्स यहाँ पे एंटर करनी है। आपके आपको इंग्लिश सब्जेक्ट में एस एस सी में कितने मार्क मिले थे वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद marks in first language at H S C और इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन आपको यहाँ पे एंटर करने हैं। अपलोड सी ई टी स्कोर, ये जो है वो बाय डिफ़ॉल्ट आपको यहाँ पे आ जाएगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं upload L L B three year twenty twenty C E T application form आपको यहाँ पे अपलोड करना है। ये फॉर्म दोस्तों रजिस्ट्रेशन के वक्त का फॉर्म है। रजिस्ट्रेशन करते वक्त आपने जो फॉर्म उस वक्त फिल किया था वो फॉर्म आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है। अगर आपके पास वो फॉर्म नहीं है तो उसको कहाँ से डाउनलोड करना है मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा। तो यहाँ पे आपको सेवन नेक्स्ट पे क्लिक करके सेवन नेक्स्ट कर देना है। सेवन नेक्स्ट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके के डिटेल्स आएंगे। यहाँ पे आपको दोस्तों एस एस सी मार्कशीट जो है आपकी अपलोड करनी है। उसके बाद आपको ट्वेल्थ की मार्कशीट या फिर डिप्लोमा की मार्कशीट जो है यहाँ पे अपलोड करनी है। उसके बाद डिग्री मार्कशीट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको एनेक्सचर डी एम फिल कर कर आपके जो सारे सेमेस्टर के मार्क्स है उसमें इंक्लूड कर कर आपको along with all the semester marksheet आपको यहाँ पे अपलोड करना है। मतलब आपको एनेक्सचर डी एम जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दी है, वहाँ से आप डाउनलोड कर पाएंगे वो एनेक्सचर डी एम। उसके बाद आपके पास जो मार्कशीट है उनके अगर आपके कोर्स में छः सेम है तो वो सिक्स सारे सेम का आपको एवरेज निकाल कर इस एनेक्सचर डी एम में फिल करना है और उसको पी डी एफ फॉर्मेट में यहाँ पे अपलोड करना है। सिर्फ आपको मार्कशीट ही अपलोड नहीं करनी तो एनेक्सचर के साथ आपकी सारी मार्कशीट अभी तक की आपको यहाँ पे अपलोड कर देनी है। उसके बाद आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट, बर्थ सर्टिफिकेट या फिर लिविंग सर्टिफिकेट यहाँ पे आपको अपलोड करना है और सेवन नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। सेवन नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों इसके बाद के जो इमेजेस हैं वो मेरे पास अवेलेबल नहीं है, लेकिन मैं आपको प्रोसेस बता देता हूँ। सेवन नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको आपका फ़ोटो और आपका सिग्नेचर जो है वो यहाँ पे अपलोड करना है। फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के बाद आपको जो है आपके कॉलेजेस का प्रेफरेंस वहाँ पे देना है। कॉलेजेस का प्रेफरेंस देने के बाद आपकी जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगी और आपको आपके ईमेल पे सारे अपडेट टाइम टू टाइम आते रहेंगे। इसलिए आपका जो ईमेल है वो करेक्ट होना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों एक चीज़ इसमें रह गई है कि मैंने आपको बताया था अगर आपके पास एप्लीकेशन फॉर्म नहीं है तो वो कहाँ से डाउनलोड करना है।
तो आपको वापस से आपके प्रोफाइल में जाना है। प्रोफाइल में जाने के बाद जब आप अपने प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे तो आपको लास्ट ऑप्शन मिलेगा download L L B three application form. इस फॉर्म पे आपको क्लिक कर, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर कर आपका एप्लीकेशन फॉर्म जो है आप डाउनलोड कर सकते हैं। इस पे आपको क्लिक करने के बाद आपको आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर पूछेगा। उसके बाद आपको हंड्रेड रुपीज़ का पेमेंट जो है इनको करना है। पेमेंट करने के बाद आपको आपका एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो मिल जाएगा और वो एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी मिल गई होगी। अगर आपको फॉर्म भरते वक्त कुछ भी डिफ़िकल्टी आती है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन सेक्शन के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। और अगर आप स्टूडेंट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इसी प्रकार के सारे लेटेस्ट अपडेट मैं आपके लिए लाते रहता हूँ। अगर आपको मुझसे कांटेक्ट करना है तो मेरी सारी सोशल मीडिया की लिंक जो है मैंने कमेंट बॉक्स में दे रखी है, आप वहाँ से भी मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।